नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है विश्णुक ताफ सिंग और अपनी कम्प्यूटर पाट साला के इस वीडियो टुटोरियल में आपका स्वागत है दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगे तो इसे सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें दोस्तों टैली ERP9 का ये लेक्चर नमबर 9 है मेरा जो फ्रेंड्स इस वीडियो को पहली बार देख रहा है उन लोगों से मेरा रिक्वेस्ट है कि इसके पिछले जो वीडियो मैंने डाले हुए है जो लेक्चर्स मैंने डाले हुए है पहले उसको देखें फिर इसको देखें तो ये और ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा दोस्तों इसमें हम लोग accounts group creation के बारे में पढ़ेंगे ये टैली company के अंदर नए accounts group हम लोग कैसे create करेंगे तो दोस्तों आईए हम लोग टैली में चलते हैं दोस्तों ये syllabus है हमारा इसमें overview of tally हम लोग कर चुके हैं basic accounting कर चुके हैं company creation, leisure creation, voucher entry, profit and loss, balance sheet, backup and story, store of company दोस्तों ये इतना हो चुका है इस वीडियो में हम लोग को देखना है accounts group create करना तो दोस्तों पहले मैं accounts group के बार में बता देना चाहता हूं आईए टैली में चलते हैं एक नई company create कर लेते हैं पहले all plus f3 shortcut की press किया and c, c for create company accounts group दोस्तों ये company create कर लेंगे ये हमारी company बन गई company बनने के बाद हम लोग जाएंगे laser creation पर लेजर पर गया और यहां से हमने create किया जैसे दोस्तों laser का नाम लिखा हमने यहां पर capital तो दोस्तों जैसे हम यहां laser का नाम लिखे और यहां enter करते हैं तो इस position पर आपसे under पूछा जाता है और यहां पर under हमारा इधर side में list of groups groups की list आ जाती है दोस्तों यह जितने groups हैं यही हमारे accounts group होते हैं जो भी account हम create करेंगे जो भी हम laser create करेंगे उन laser का coin कोई एक under हमें define करना होता है तो दोस्तों इस वीडियो में हम देखेंगे कि यह list अगर इसमें कोई एक नया group बनाना है तो हम कैसे create करेंगे तो नया group की जरूवत क्यों पढ़ती है दोस्तों जैसे suppose मान लीजिए हम लोग assignments पर ध्यान देते हैं पहले आई assignments पर चलते हैं दोस्तों यह assignment है हमारा assignment no.4 इस assignment में ध्यान दीजेगा capital account है bank से deposit है bank से withdrawal है purchase है sales है furniture है rent है electricity bill है telephone bill है देन नीचे दोस्तों accounts group दिया गया है जैसे mobile mobile क्या है दोस्तों mobile एक product है और mobile का जो product है इसके बहुत सारे brand है brand मींस जैसे Samsung company भी mobile बनाती है LG भी mobile बनाती है macromax भी mobile बनाता है Nokia जो की अब Microsoft हो गया है वह भी mobile बनाता है तो दोस्तों बहुत सारी company बहुत सारे brand है जो अपने अपने brand से mobile बनाती है तो अब जैसे suppose दोस्तों हमारी company में कोई ऐसा product है जैसे की mobile का जैसे mobile का product है जो अलग-अलग कई सारे brand का product हमारी company ने परचेज किया तो दोस्तों इसको हम लोग क्या करते हैं एक separate account group create करते हैं जैसे की mobile का group बना लिया और उसके अंदर जो brand name है brand name और model name से हम लोग lasers create कर लेते हैं तो दोस्तों यहाँ पर mobile का group बनेगा Samsung J7 का laser बनेगा और इसका under mobile होगा Red MI Note 5 का laser बनेगा और इसका जो अंदर group होगा वो mobile होगा अब इसी तरह से दोस्तों जैसे समान लिजे हमारे पास television के भी बहुत सारे television एक product है हमारा इसके कई सारे brand अगर हमारे पास है तो हम क्या करेंगे television का एक group बना लेंगे और Samsung LED TV 24 इंच का laser बनेगा जो की television के अंडर में रहेगा फिर Onida LED TV 36 इंच का laser बनेगा जो की हमारा television के अंडर में रहेगा तो दोस्तों यहाँ पे जो group है हमारे यह mobile और television दो group है और mobile के अंडर में दो laser है और television के अंडर में भी दो laser है तो दोस्तों इस assignment को करने के लिए हम लोग क्या करेंगे सबसे पहले टैली बे यह हमारा capital का laser complete हो गया इसके बाद हम escape करके बाहर आएंगे accounts information पे again पहले हम लोग दोस्तों laser पे जाते थे अभी laser पे नहीं जाना है पहले हमें group create करना है group पे जाएंगे enter करेंगे और इसको create कर देंगे तो दोस्तों यहाँ पे group हमारे पास कौन कौन से थे mobile था और television था तो mobile का group हमने बना दिया mobile का under क्या होगा दोस्तों mobile television यह सभी हमारे क्या है यह सभी हमारे fix assets हैं तो fix assets हमने under दे दिया इसका नीचे दोस्तों यहाँ पे कुछ भी yes no नहीं करना है जो जैसे है वैसे ही by default enter करते हुए चले जाना है next हम बनाएंगे television दोस्तों television भी हमारा fix assets है एंटर कर देंगे यह दो group हमारे बन गए इसके बाद दोस्तों हम लोग भाहर आएंगे वापस gateway of tally पे यह gateway of tally पे आ गए अब हम अगें laser creation में जाएंगे account information laser पे गया और laser create किया दोस्तों यहाँ पर assignment देख लेते हैं capital का laser बन चुका है अब हमें bank से deposit और withdrawal के लिए एक bank का laser बनाना है देन purchase का sales का furniture का तो ICICI bank का laser ले लिया दोस्तों इसका under bank account होगा दी प्रेस करेंगे bank account यह यह enter करके हम save कर देंगे इसके बाद दोस्तों हमारा purchase था purchase account इसका under purchase account होगा इसको भी save कर देंगे दोस्तों देन आपका sales था इसका under sales account होगा इसके बाद हमारा sales के बाद furniture rent electricity bill and telephone bill furniture दोस्तों furniture fix assets होता है rent rent दोस्तों indirect expense होता है हमारा indirect expense यहाँ से ले लिया और enter करके save कर देंगे rent के बाद electricity bill electric bill यह भी indirect expense होता है दोस्तों save कर देंगे telephone bill यह भी indirect expense होता है दोस्तों save कर देंगे next अब आता है हमारा accounts group की बारी यहाँ पर देखिए mobile के अंडर में Samsung और red MI note 5 नाम का दो laser है तो इन दोनों को create करेंगे Samsung J7 नाम का laser है हमारा और इसका जब अंडर में आएंगे दोस्तों तो यहाँ आप हम ले लेंगे mobile M press कर यह देखे mobile है यहाँ पर आ गया पहले नहीं था जब हमने create किया तब ही आ गया enter करेंगे enter करके इसको save कर देंगे next है हमारा second red my phone red me note 5 यह भी दोस्तों mobile का ही अंडर होगा enter करके save कर देंगे इसके बाद है हमारा टेलिवीजन का ग्रूप यह लेजर है samsung led tv 24 इंच samsung led tv 24 इंच दोस्तों इसका जो ग्रूप होगा हमारा वो अंडर टेलिवीजन चला जाएगा यहां पर देखिए टेलिवीजन enter करके save कर देंगे next है दोस्तों आपका onida led tv 36 इंच 36 इंच यह भी अंडर टेलिवीजन होगा दोस्तों इसको save कर देंगे अब दोस्तों यह हमारा laser create करने का work finished हो गया यहां पर देखिए यह हमारा assignment बस इतना था यह हमारा finish होगा दोस्तों छोटा assignment रखा हुआ है ताकि आप लोगों को समझ में आए अब हम लोग आएंगे voucher entry के दोस्तों voucher entry करने के लिए हमें accounting voucher पर जाना होगा यहां पर यह देखिए यह आगया हमारे पास अब यहां पर हम क्या करेंगे सबसे पहले capital की entry करेंगे capital की entry आपकी receipt में होती है F6 shortcut की capital पांचलाक रुपए cash दोस्तों entry में फटाफट कर देता हूँ यह entry करना आप लोग पिछले वीडियो में सीख चुके हैं अब हमें bank से deposit bank में deposit करना है दो लाक रुपए और यहां पर bank हो जाएगा debit यह enter करते हुए skip कर जाएंगे दोस्तों bank से withdrawal करना है 50,000 यहां पर देखें bank withdrawal 50,000 तो यहां पर bank लगेगा आपका अब इसके बाद दोस्तों purchase है आपका purchase 20,000 का और sales 50,000 का तो purchase के लिए F9 दोस्तों purchase के लिए F9 प्रेस करेंगे हमारा purchase आजाएगा और यहां पर एक चीज फिर से ध्यान दीजिए name of items पूछ रहा है तो इसको change करने के लिए हम क्या करेंगे control V shortcut की प्रेस करेंगे तो हमारा change हो दाएगा यहां पर cash credit हो गया 20,000 by purchase again sales करना है F8 फिर से भाई shortcut की alt control plus V cash account debit 50,000 50,000 यहां पर sales होगा enter करके save कर देंगे then sales के बाद आपका आता है furniture, rent, electricity bill, telephone bill rent, electricity bill, telephone bill 5,000 यह से भी आपका expenses है यहां से जाएंगे F5 shortcut की प्रेस करेंगे सबसे पले furniture amount 20,000 cash electric rent 5000 electricity bill 850 telephone bill 500 इसके बाद rent होगा दोस्तों rent हमारा 5000 का है cash electricity electricity bill दोस्तों यह हमारा 850 का है cash इसके बाद आपका telephone bill होगा यह हमारा 500 का है cash है यह हमारी entry हो गई अब दोस्तों हमें क्या करना है यहां पर जरा assignment पर ध्यान दीजे Samsung J7 Redmi Redmi Note 5 Samsung LED TV और Onida LED TV इसकी entry करनी है और यह दोस्तों हमारे क्या है fixed assets ही है mobile fixed assets है television fixed assets है इसलिए इनकी भी entry हम लोग payment voucher में करेंगे तो दोस्तों फिर से हम लोग आते है telly में यहां से Samsung J7 how much 12,000 cash रेड्मी नोट फाइफ फोर लेजर बन गया है 15,000 15,000 रुपे दोस्तों cash से हमने payment कर दिया इसके बाद हमारे पास है Samsung LED TV 14,000 की और Onida TV 18,000 की Samsung LED TV दोसकों 14,000 की cash से एंट्री कर देंगे और Onida TV 18,000 cash से यह एंट्री दोस्तों हमने कर दी दोस्तों accounts group हमारा create हो गया उसकी voucher entry हमने create कर दी दोस्तों यह थोड़ा सा मैंने fast किया हुआ है voucher entry क्योंकि voucher entry लास्ट वीडियो में मैं समझा चुका हूँ इसलिए जिन friends को अगर फड़ा जल्दी लग रहा है तो लोग लास्ट वीडियो को देखें और इसको वीडियो को पास करकर के देखें ताकि चीज आसानी से समझ में आए अब दोस्तों report देखते हैं हम लोग कि हमारा जो entry हमने की है accounts group की उसका report में कहां adjust हुआ है तो report में सबसे पहले दोस्तों profit and loss देखेंगे यह profit and loss account खुल गया all plus f1 shortcut की press करेंगे यह हमारा maximize हो जाएगा यह देखिए पूरा detail सहीत दिखने लगा हमारा दोस्तों यहां पे net profit आ रहा है 23,650 रुपीज का और हमारे जो accounts group हमने बनाय थे वह यहां नहीं शो कर रहा है दोस्तों क्यों क्योंकि वह assets है fix assets है और assets हमारे balance sheet पे शो करते हैं बाहर जाएंगे balance sheet यहां पे देखिए दोस्तों fix assets में mobile शो कर रहा है television show कर रहा है furniture show कर रहा है अब जैसे mobile के अंदर हमें देखना कि कौन-कौन सा brand है हमारे पास तो mobile पे जाके enter करेंगे तो हम देखके यहां से पता चल जाएगा कि हमारे पास Redmi Note 4 का brand है और Samsung J7 का brand है और बाहर आएंगे television पे जाके enter करेंगे तो Onida LED TV 36 इंच हमारे पास है और Samsung LED TV 24 इंच हमारे पास है तो दोस्तों यह आपका accounts group का clear हो गया हमारे वीडियो को सर्च करने के लिए youtube.com में लिखें टैली भाई विश्णू सर या अपनी computer पार्ट साला जो की channel का नाम है यह डालके भी आप सर्च कर सकते हैं दोस्तों हमारा चैनल आ जाएगा चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और ज्यादा सिर्दादा शेयर करें ताकि यह वीडियो उन स्टुडेंट्स तक पहुंच सके जो पे करके सीखना अफोर्ट नहीं कर सकते दोस्तों यह हमारी mail id दे गई है कोई भी query है आपकी इस दोस्तों हमारी उन स्टुडेंल